नमस्कार बच्चों। बच्चों, आज हम NCERT की छठी कक्षा की संस्कृत पुस्तक रुचिरा भाग एक के द्वितीय पाठ शब्द परिचय भाग दो का हिंदी अनुवाद करेंगे। इस पाठ के अंतर्गत हम अधिकतर आकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के विषय में सीखेंगे। तो सबसे पहले हम ये जान लें कि आकारांत स्त्रीलिंग शब्द कहते किसे हैं। जो शब्द स्त्री जाति का बोध कराते हैं वे स्त्रीलिंग शब्द कहलाते हैं, और जिन स्त्रीलिंग शब्दों का अंत आ स्वर से होता है वे आकारांत स्त्रीलिंग शब्द कहलाते हैं। इस पाठ में आकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के साथ साथ हम तत् और एतत् इन दो सर्वनाम शब्दों के स्त्रीलिंग रूपों का अध्ययन भी करेंगे। जैसा कि आपको मैंने पहले बताया था कि तत् और एतत् ये दो सर्वनाम शब्द तीनों लिंगों में प्रयोग किए जाते हैं, तो यहाँ पर हम इसके स्त्रीलिंग रूप का अध्ययन करेंगे। जैसे कि तत् जो तीनों वचनों में कैसे परिवर्तित होता है, स्त्रीलिंग में सा, ते, ताहा। सा का अर्थ क्या होता है? वह। ते का अर्थ क्या होता है? वे दो। और ताह का अर्थ क्या होता है? वे सब। उसी प्रकार एतत्, एतत् किसमें परिवर्तित हो जाता है? एषा, एते, एताहा। एषा का अर्थ क्या है? यह। एते का अर्थ ये दो और एताहा का अर्थ ये सब। जैसे कि हम इंग्लिश में ये कह सकते हैं कि एषा क्या है? दिस, और सा क्या है? दैट, यानी जो हमारे पास है, नजदीक है, उसके लिए हम क्या प्रयोग करेंगे? एषा का। और जो हमसे थोड़ा दूर है उसके लिए हम क्या प्रयोग करेंगे? सा का। और इसमें हम जैसे अस धातु का एक उदाहरण देख लेते हैं, अस धातु को प्रयोग करके देख लेते हैं। अस धातु क्या बनता है प्रथम पुरुष में? अस्ति, स्तः, संति, यानी है, दो है और कई हैं। अब यहाँ पर अगर हम वाक्य बनाएं तो सा अस्ति वह है, ते स्तः वे दो हैं, ताहा संति वे सब हैं, एषा अस्ति यह है, एते स्तः ये दो हैं, एताः संति ये सब हैं। तो इस प्रकार सर्वनाम का प्रयोग करके और क्रिया का प्रयोग करके हम वाक्यों का निर्माण कर सकते हैं। और इस पाठ में आप अधिकतर तत् और एतत् का प्रयोग ही देखेंगे। तो आइए पाठ का हिंदी अनुवाद करते हैं। यहाँ पर एक चित्र दिया गया है जिसमें आपको दिखाई दे रहा है कि ये एक झूला है। तो इसी से संबंधित वाक्य यहाँ पर बनाए गए हैं। एषा का, यह क्या है? एषा का अर्थ होता है यह और का का अर्थ क्या होता है? क्या, का। प्रश्नवाचक चिन्ह है तो इसका क्या अर्थ हो जाएगा? यह क्या है? एषा दोला, दोला क्या होता है? झूला। यह झूला है। दोला कुत्र अस्ति, दोला यानी झूला, कुत्र यानी कहाँ, अस्ति यानी है, झूला कहाँ है? दोला उपवने अस्ति, उपवने क्या होता है? बगीचा। उपवन जो होता है वो होता है बगीचा, और उपवन में सप्तमी विभक्ति एक वचन का प्रयोग किया गया है, इसलिए इसका अर्थ क्या हो जाएगा? बगीचे में। दोला उपवने अस्ति, झूला बगीचे में है। एषा का यह क्या है? एषा दोला, यह झूला है। दोला कुत्र अस्ति, झूला कहाँ है? दोला उपवने अस्ति, झूला बगीचे में है। अब यहाँ पर एक घड़ी का चित्र दिया गया है। अब इससे संबंधित वाक्य देखते हैं। सा का, सा का अर्थ क्या है? वह। का का अर्थ क्या है? क्या। वह क्या है? सा घटिका, घड़ी को क्या कहते हैं? घटिका। सा घटिका, वह घड़ी है। घटिका किम सूच्यति, घटिका यानी घड़ी, किम यानी क्या, सूच्यति सूचित करती है, बताती है। घड़ी क्या सूचित करती है या घड़ी क्या बताती है? घटिका समयम सूच्यति, घटिका घड़ी, समयम समय को या समय, सूच्यति सूचित करती है या बताती है। तो घड़ी समय बताती है। सा का वह क्या है? सा घटिका वह घड़ी है। घटिका किम सूच्यति, घड़ी क्या सूचित करती है? घटिका समयम सूच्यति, घड़ी समय बताती है। अगला आप यहाँ देखेंगे दो चिड़िया हमें दिखाई दे रही हैं। इन्हें हम चिड़िया भी कह सकते हैं या गोरैया भी कह सकते हैं। एते के, ये दो कौन हैं? किम एते कोकिले, किम का अर्थ क्या है? क्या, एते ये दोनों और कोकिले कोयल, क्या ये दोनों कोयल हैं? न, नहीं। एते चटके, ये दो चिड़िया है या ये दो गोरैया हैं। चटके किम कुरुतः, चटके यानी ये दो गोरैया, ये ये दो चिड़िया, किम क्या कुरुतः कर रही हैं, ये दो गोरैया क्या कर रही हैं। एते विहरता, ये दोनों, विहरतः का मतलब क्या है? घूम रही हैं, ये दोनों घूम रही हैं। एते के, ये दोनों कौन हैं? किम एते कोकिले, क्या ये दोनों कोयल हैं? न, एते चटके, नहीं, ये दो गोरैया हैं। चटके किम कुरुतः, दो गोरैया या दो चिड़िया क्या कर रही हैं? एते विहरता, ये दोनों घूम रही हैं।
यहाँ पर आप देखेंगे कि दो कार हैं और कार के अंदर दो महिला ड्राइवर हैं, यानी महिला ड्राइवर को हम क्या कहते हैं? चालिका। अब यहाँ पर क्या है? ते के, वे दोनों कौन हैं या वे दो कौन हैं? ते चालिके स्त, चालिके कौन है? महिला ड्राइवर। ते चालिके स्त, वे दोनों चालिकाएं हैं। ते किम कुरुतः, ते वे दोनों, किम क्या, कुरुतः कर रही हैं, वे दोनों क्या कर रही हैं। ते वाहनम चाल्यत, वे दोनों वाहनम वाहन, चाल्यत चला रही हैं, वे दोनों वाहन चला रही हैं। ते के, वे दोनों कौन हैं? ते चालिके स्तः, वे दोनों चालिकाएं हैं या महिला ड्राइवर हैं। ते किम कुरुतः, वे दोनों क्या कर रही हैं। ते वाहनम चाल्यतः, वे दोनों वाहन चला रही हैं। अगला है यहाँ पर तीन थालियां दी गई हैं, तो इनसे संबंधित वाक्य है एताः काहा, एताः ये यानी ये सब, काहा क्या हैं, ये सब क्या हैं। एताः स्थालिकाः, स्थालिका क्या होता है? थालियां। अगर यहाँ विसर्ग ना होते तो थाली होता, लेकिन यहाँ पर बहुवचन है स्थालिकाः, तो क्या हो जाएगा? थालियां। एताः स्थालिकाः, ये थालियां हैं। किम एताः गोलाकारः, किम क्या, एताः ये, गोलाकारः गोल आकार, क्या ये गोल आकार वाली हैं? आम हाँ। एताः गोलाकारः एव, एताः ये, गोलाकारः गोल आकार वाली, एव ही, हाँ ये गोल आकार वाली ही हैं। एताः काः, ये क्या हैं? एताः स्थालिकाः, ये थालियां हैं। किम एताः गोलाकारः, क्या ये गोल आकार वाली हैं? हाँ, एता गोलाकारः एव, हाँ ये गोल आकार वाली ही हैं। अगला है ताहा काहा, यहाँ पर क्या है? बकरियां दिखाई दे रही हैं हमें। ताहा काहा, वे कौन हैं? क्योंकि अगर कोई भी जीवित प्राणी है तो उसके लिए हम क्या प्रयोग करते हैं? कौन। और यहाँ पर अगर कोई वस्तु होती तो हम क्या प्रयोग करते? का। तो यहाँ पर जो बकरी है वो जीवित प्राणी है, इसलिए हम क्या प्रयोग करेंगे? काहा, कौन। ताहा काहा, वे कौन है? ताहा अजाहा, अजाहा क्या होता है? बकरियां। अजा होता तो एक बकरी, अजाहा है तो कई बकरियां। ताहा अजाहा, वे बकरियां हैं। ताहा किम कुर्वन्ति, वे किम क्या, कुर्वन्ति कर रही हैं, वे क्या कर रही हैं। ताहा चरन्ति, वे चरंती चर रही हैं। ताहा काहा, वे कौन हैं? ताहा अजाहा, वे बकरियां हैं। ताहा किम कुर्वन्ति, वे क्या कर रही हैं? ताहा चरंती, वे चर रही हैं। तो बच्चों, आज हमने पाठ का अनुवाद किया और आपने यहाँ पर देखा कि किस प्रकार हमने सा, ते, ताहा, एषा, एते, एताहा इन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग किया और उसी के अनुसार, जैसा कि मैं आपको हमेशा बताती हूँ कि अगर हमारा कर्ता एक वचन में है तो क्रिया भी एक वचन में होगी, अगर हमारा कर्ता द्विवचन में है तो क्रिया भी द्विवचन में होगी, और अगर हमारा कर्ता बहुवचन में है तो क्रिया भी बहुवचन में होगी, जैसा कि यहाँ पर आपने वाक्यों में पढ़ा। तो आज हमने हिंदी अनुवाद किया, आशा करती हूँ आपको हिंदी अनुवाद अच्छे से समझ आ गया होगा। धन्यवाद।